Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने मैक्रो economics में से चैप्टर है कौन सा, excess demand and deficient demand, उसमें से आज हम टॉपिक करने वाले हैं deficient demand. इससे पहले हमने इस, इससे पहले वाली वीडियो में हम excess demand को पढ़ चुके हैं और excess demand के कंसेप्ट को और मीनिंग को हम समझ चुके हैं। आज की, आज की इस वीडियो में deficient demand को समझेंगे गाइस। deficient demand क्या होती है, तो आगे बढ़ने से पहले जो लाइन मैं आपको बोलना चाहती हूँ, आपको पता है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें फॉर न्यू मोर वीडियोस। और येस, आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। आईडी है Tabitamassey। अब बढ़ते हैं हम अपने deficient demand टॉपिक की तरफ। deficient demand होता क्या है गाइस, देखो जैसे इसका नाम है ना ऐसी ये है। डेफिशिएंट का मतलब अगर मैं आपसे जनरल वे में पूछूं तो डेफिशिएंट का मतलब क्या होता है? डेफिशिएंट का मतलब होता है कमी आना, यानी कि डिमांड में कमी आने को deficient demand कहते हैं। बट किस सिचुएशन में कमी आ रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। सो गाइस deficient demand किस सिचुएशन में कम हो रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आज हम उसी चीज़ को पढ़ने वाले हैं। सो गाइस पता क्या होता है कि जब हम लोगों का डिमांड और सप्लाई एक दूसरे को कट कर रहा होता है और इकोनॉमी में फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल है, यानी कि जितने लोग काम करना चाह रहे हैं सबको काम मिल रखा है, और ऐसे केस में अगर डिमांड कम हो जाती है तो उसको deficient demand कहते हैं। बताओ कितना नुकसान होगा कि इक्विलिब्रियम लेवल अचीव कर चुके थे और अब डिमांड जाके कम हो रही है, लोगों को नौकरियां मिल चुकी थी अब जाके डिमांड कम हो रही है, तो इस चीज़ को हम deficient demand कहते हैं। यही बुक की लैंग्वेज में लिखा गया है। It refers to a situation when aggregate demand is less than the aggregate supply corresponding to full employment level of output in the economy. यानी कि इकोनॉमी में क्या है, full employment level of output है, और ऐसे केस में हमारी डिमांड क्या हो जाए, कम हो जाती है। When aggregate demand is less than the aggregate supply, aggregate supply से कम हो जाती है, कब, corresponding to the full employment level of output in the economy. ठीक है, तो उसे हम deficient demand कहते हैं। अब इसका कर्व बनाना देखो कितना आसान है। हमारे पास, अ, एक्स एक्सिस आपको पता है, वाई एक्सिस पता है। अब एग्रीगेट सप्लाई, एग्रीगेट डिमांड था। एग्रीगेट सप्लाई क्या होता है, जो 45 डिग्री पर हमारा एक स्ट्रेट कर्व जाता है, ए एस, ठीक है, जिसे हम ए एस एग्रीगेट सप्लाई को गाइस क्या कहते हैं, C plus S, right. Aggregate demand एक तिरछा सी लाइन जाती है, A D C plus I कहते हैं। अब ऐसे केस में गाइस अगर हमारी डिमांड कम हो जाती है तो हमारा कर्व नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से बन जाता है और ये हमारे एग्रीगेट सप्लाई कर्व को यहाँ पे कट करता है, राइट। तो अब जो ये गैप हम लोगों को फेस करने को मिल रहा है इसे हम क्या कहते हैं, डिफ्लेशनरी गैप। क्या कहते हैं गाइस, डिफ्लेशनरी गैप। यानी कि डिफ्लेशनरी गैप क्या होता है, is a gap when aggregate demand जो है is actual aggregate demand is less than the required aggregate demand to maintain the equilibrium, to maintain the Full employment level of economy, ठीक है, full employment level of output, ठीक है। यानी कि ये डिफ्लेशनरी गैप क्या होता है कि हमारी एक्चुअल एडी हमें जितनी चाहिए वो एक्चुअल एडी जो है वो लेस है किससे, रिक्वायर्ड एग्रीगेट डिमांड से। यानी कि हमें जितनी डिमांड चाहिए 500 यूनिट की, बट एक्चुअल डिमांड है सिर्फ 400 यूनिट की, तो that gap is called a deflationary gap. यानी कि कितने यूनिट की कमी आ रही है वो डिफ्लेशनरी गैप होगा। आई होप गाइस आपको ये क्लियर हुआ होगा कि डिफ्लेशनरी गैप हम किसे कहते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा गैप आ गया दैट इज डिफ्लेशनरी गैप, यानी कि इतने सामान की कमी हो गई, इसे डिफ्लेशनरी गैप कहते हैं, जब हमारी एक्चुअल डिमांड जो है वो कम हो जाती है रिक्वायर्ड डिमांड से, ठीक है। सो रिक्वायर्ड डिमांड से कम हो गई। अब गाइज ऐसा होने पर इकॉनमी में क्या फर्क आता है, क्या इफेक्ट आता है इकॉनमी में? तो गाइज देखो, सबसे पहला इफेक्ट ये आता है कि जो एम्प्लॉयर है, जिन्होंने लोगों को नौकरी पर रखा हुआ है, ये हम पढ़ते समय ये चीज़ देख रहे हैं कि फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल है, यानी कि जो लोग काम करना चाहते हैं सबको काम मिल रहा है। अब ऐसे केस में क्या होगा, जब सामान नहीं बिकेगा, लोगों की डिमांड नहीं होगी, तो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉयज़ को निकाल देंगे। तो ऐसे केस में सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट को हटाया जाएगा, अनएम्प्लॉयमेंट आ जाएगी। दूसरी चीज़ क्या होगी, उनका इन्वेंट्री बहुत बचा पड़ा है, स्टॉक बचा है, आगे की प्रोडक्शन को वो कम कर देंगे, ठीक है। तो प्रोडक्शन आउटपुट क्या होगा, आउटपुट लेवल कम हो जाएगा, प्रोडक्शन नहीं करेंगे क्योंकि बिक नहीं रहा। एम्प्लॉयमेंट क्या होगा, अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे लोग। थर्ड चीज गाइस, जनरल प्राइस लेवल पर क्या फर्क आएगा, चीजें सस्ती हो जाएंगी क्योंकि बिक नहीं रही है। तो बहुत कॉमन सा इसका इफेक्ट आता है, ठीक है। तो अभी आपको मीनिंग क्लियर है, डिफ्लेशनरी गैप का मीनिंग क्लियर है, इफेक्ट भी क्लियर है। अब ऐसा क्यों होता है, रीजन क्या है कि हमें deficient demand जैसी सिचुएशन फेस करने को मिलती है? तो पहला रीजन है guys, decrease in propensity to consume. बहुत ही मच्छर हैं। Decrease in propensity to consume यानी कि जब आपके जो है प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम जिसे कहते हैं that is MPC, marginal propensity to consume, यानी कि आपकी जितनी इनकम बढ़ती है उसमें आप कितना अपना कंजम्पशन बढ़ाते हो। यानी कि अगर आपकी पॉकेट मनी 500 रुपये से बढ़ जाए तो आप उस 500 रुपये जो बढ़े हुए हैं उसमें से कितना खर्च करते हो, that is the marginal propensity to consume. तो अगर किसी देश में एमपीसी कम है, मतलब लोग कम खर्च करते हैं, कम खर्च करने का मतलब होगा लोग डिमांड ही नहीं कर रहे, ज़्यादा जोड़ रहे हैं पैसा, तो ऐसे केस में मार्केट में deficient demand की सिचुएशन आ जाती है, क्योंकि लोगों के खर्चने की पावर जो है वो उन्होंने अपनी रोक कर रखी हुई है, ज़्यादा खर्च नहीं कर रहे, तो उनका प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या है, कम होता जा रहा है, यानी कि वो जितना खर्च कर सकते हैं उससे कम खर्च कर रहे हैं और ज़्यादा सेव कर रहे हैं। सेकेंड चीज़ गाइस, अगर टैक्सेस बढ़ जाए, इंक्रीज इन टैक्सेस, अगर गवर्नमेंट टैक्सेस बढ़ा देती है तो ऐसे केस में भी क्या होगा, हमारे हाथ में जो हमारी डिस्पोजेबल इनकम बचती है वो हमें गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्सेस के रूप में देनी पड़ जाएगी और हाथ में कम पैसा बचेगा। तो ऑफ कोर्स कम पैसा बचेगा तो कम खर्च करेंगे हम और हमारी डिमांड कम हो जाएगी। Third, decrease in government expenditure guys. अगर गवर्नमेंट अपने खर्चे करने बंद कर दे, जो कि अपने वो बिजनेस को चलाने के लिए, बिजनेस बोले तो अपने देश को चलाने के लिए करती है, तो भी हमें, उम, देश में इनकम जनरेशन है वो भी कम हो जाएगा। और ऐसी सिचुएशन में जब गवर्नमेंट खर्चे करना बंद कर देती है तो डिमांड भी ऑटोमेटिकली चीज़ों को लेके कम हो जाती है। उसके बाद फोर्थ है guys, fall in investment expenditure. अगर गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर नहीं कर रही है तो लोगों का एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं होता, इनकम जनरेशन नहीं होती, तो डिमांड में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। ये सारे एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। राइज इन इंपोर्ट, अब आप चीज़ों को बाहर से इंपोर्ट करने में लगे हो तो अब ऑफकोर्स अपने देश की चीज़ों को खरीद ही नहीं रहे हो, तो अब जब नहीं खरीद रहे तो दे-, हाँ, यहाँ पर तो हमें डिमांड में कमी फेस करने को मिलेगी, क्योंकि हम तो बाहर से सामान मंगाने पे लगे हैं। तो ऐसे केस में भी हमें deficient demand को फेस करना पड़ता है अगर हम बाहर से ज़्यादा सामान मंगाते हैं। या फिर फॉल इन एक्सपोर्ट, यानी कि बाहर, पहले हम बाहर ज़्यादा सामान भेज, भेजते थे, लेकिन बेचते थे, भेजते थे, अब हम कम भेज रहे हैं, तो यानी कि कम एक्सपोर्ट, लोग बाहर से हमारे सामान को कम खरीद रहे हैं, तो हमें क्या सिचुएशन फेस करने को मिलेगी, deficient demand, कि चीज़ों की डिमांड ही नहीं है हमारी यार, बाहर वाले खरीद ही नहीं रहे हैं। तो ऐसे केस में भी जब हमारा एक्सपोर्ट जो है वो डाउन चला जाता है तो भी हमें deficient demand की सिचुएशन देखने को मिलती है। या फिर हम बाहर से ज़्यादा सामान खरीद लें तो हम अपने देश के सामान को नहीं खरीदते, तो यानी कि राइज इन इम्पोर्ट के केस में भी तो deficient demand इन सारे Reasons की वजह से हमें देखने को मिलता है, जो कि एक बड़ी नॉर्मल सी सिचुएशन है जो कि एक इकॉनमी फेस करती है कि उसकी डिमांड जो है वो कम हो जाती है एग्रीगेट सप्लाई से। ठीक है, आई होप गाइज आपको ये समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम में पूछ सकते हो, और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं जाना। Thank you.